हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Genius Study22 में। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने एक क्वेश्चन गिवन है कि 500 की पावर 1000 अपॉन में 1000 की पावर 500। फ्रेंड्स, हमें इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना है, तो इस क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करेंगे? सबसे पहले हम न्यूमरेटर को लेकर चलते हैं। न्यूमरेटर हमें क्या गिवन है? 500 की पावर 1000। ठीक है, पहले हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए जो थाउजेंड है बेस को हम लिख लेते हैं as it is 500। Thousand को आप लिख सकते हो 500 प्लस 500 लिख सकते हैं हम। ठीक है, अब आपको पता है कि हम यहाँ पर अगर आपको गिवन है x की power m plus n, exponent rule से हम इसको लिख सकते हैं x की पावर m multiply x की पावर n। ठीक है, इसका हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, तो इसको हम लिख सकते हैं, यहाँ पर इसको लिख देंगे कि 500 की पावर 500 मल्टीप्लाई 500 की पावर 500। ठीक है, ये हमने न्यूमरेटर को सोल्व कर लिया फ्रेंड्स। अब हम लेकर चलते हैं डिनोमिनेटर को। डिनोमिनेटर में क्या गिवन है? 1000 की पावर, यहाँ पर गिवन है 1000 की पावर 500। ठीक है, अब 1000 के अगर हम फैक्टर बनाए तो इसको हम लिख सकते हैं 2 मल्टीप्लाई 500, पावर में क्या चल रहा है 500। ठीक है, अब इसको भी हम अलग-अलग करके लिख सकते हैं। इसकी भी पावर ये हो जाएगा 2 की पावर 500 मल्टीप्लाई हो जाएगा 500 की पावर 500। ठीक है, अब फ्रेंड्स न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की वैल्यू हम पुट कर देते हैं। इसको हमने सोल्व तो कर लिया। ठीक है, अब हम इसको वैल्यू पुट कर देते हैं। ऊपर है 500 की पावर 1000, तो 500 की पावर 1000 की वैल्यू ये वाली है। क्वेश्चन था कि 500 की पावर 1000 अपॉन में 1000 की पावर 500। ठीक है, इसको हमने सोल्व करके क्या लिखा, इसको लिख दिया 500 की पावर 500 मल्टीप्लाई 500 की पावर 500 डिवाइड बाय क्या है, 2 की पावर 500 मल्टीप्लाई 500 की पावर 500। ये तो कट हो जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बचेगा, 500 की पावर 500 अपॉन में 2 की पावर 500। अब यहाँ पर जो पावर है वो सेम है। ठीक है, तो ए की पावर m upon में बी की पावर m आपको अगर गिवन है तो हम इसको लिख सकते हैं ए अपॉन बी की पावर m। जो पावर है इसको हम सिंगल टाइम लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा 500 अपॉन में 2 की पावर 500। ठीक है, 500 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 250 की पावर कितना हो जाएगा, 500। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। Thanks for watching.